नमस्कार साथियो कल के पॉइंट के बाद आगे बढ़ते हैं कल हमने देखा था भारत और भारत के पुडोसी देशों की सिमाओं में पाकिस्तान को लेकर के आज हम चर्चा करेंगे आगे निकट पुडोसी देशों में भारत वे अफ़गानेस्ता भारत अफ़गानेस्तान भारत और अफ़गानेस्तान की सिमाओं सबसे पहले सिमा का निर्धार्ण किया गया सन अठारा सो चाण में सिमाओं सिमा का नाम दूरंड रेखा निर्धार्ण करता थे सार मोर्टी मूर इनके दवार भारती सिमा का निर्धार्ण अफ़गानिस्तान के साथ किया गया इसलिए इस सिमा को ही नाम दे दिया गया दूरंड रेखा भारत और अफ़गानिस्तान के साथ लगने वाली जो सिमा है वो नून्तम सिमा है नून्तम सिमा वाला देश है केवल और केवल हम 80 किलोमेटर की सिमा भारत वे अफ़गानिस्तान के मद्दे देखते हैं वर्तमान में यह सिमा रेखा पाक अधिकरत कस्मीर के कारण भारत के साथ नहीं लगती है इसलिए हम कह सकते हैं नूट लगा करके इसको लिखविले वर्तमान में यह सिमा भारत के साथ नहीं लगती है इसका समन्द पाक वै अफगानिस्तान के साथ है प्रसंद इंपोर्टेंट है दूरंड सिमा अब यहां एक प्रसंद और भी निकल करके आ रहे हैं दूरंड सिमा का निर्धारन अठारासो चानव में किया गया था और उस समय पाकिस्तान और भारत एक ही ही हुआ करते थे इस समय यह जो सिमा का निर्धारन था यह कुछ इस रूप में था और इसको कहा जाता था दूरंड रेखा याद रहे प्रसंद कुछ बदल करके दे दिया जाता है दूरंड रेखा सरवादिक लंबिक किन देशों के मद्दे लगती है हमारे माइंड में एक ही प्रसंद होता है दूरंड रेखा का समन्द भारत और अफ़वानिस्तान के बीचे क्योंकि इसका निर्धारन 1896 में किया गया था अता उसमें पाकिस्तान और भारत एक ही देश हुआ करते थे तो उसमें अफ़गानिस्तान में भारत के मद्दे लगने वाली सिमा का नाम ही दूरंड रेखा था वरतमान में सबसे छोटी सिमा हमारे 80 किलोमेटर के साथ जम्मु कस्मीर राजे से लगती है जो वरतमान में नहीं लगती है पाक अधिकरत कस्मीर का भाग होने के कारण यह है अब वरतमान में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच लगती है यहां तक के लिए एक बार स्क्रिम सोट ले ले नेक्स किस्ते देखते हैं हम भारत के राज्य जो इस डूरेंड सिमा पर लगते हैं केवल एक राज्य है वर्तमान में ये राज्य केंदर सासित प्रदेश के रूप में बजल चुका है जम्मू कस्मीर वर्तमान में केंदर सासित प्रदेश केंदर सासित प्रदेश बन गया है तो वर्तमान में इसकी इस्तति हम पाते हैं कि ने तो हमारी भारत और अफगानिस्तान के साथ में ये सीमा रेखा लगती है लेकिन डूरेंड सीमा है वो जम्मू कस्मीर के साथ लगती है next देश के साथ में हम देखें भारत और अफ़गनिस्तान के साथ में हमारे ऐसे कोई भी ने सामरिक मैतों के ऐसे कोई घटना कर्म रहे ने हमारी कोई शिमा, विवाद रहा अब हम आगे के ओर बढ़ते हैं next इस ति में भारत वै चिन के मद्दे सिमा नेक्स इस्ति भारत, चीन, सीमा सबसे पहले हम देखे, भारत और चीन की जो सीमा का निर्धारण था, वो 1914 में किया गया, निर्धारण सिमला सम्मेलन में हुआ, सिमला सम्मेलन में हमारी भारत और चीन के मद्दी शिमा का निर्धारण किया जाता है, निर्धारण करने वाले थे, मैक, मोहन, इसलिए इस सीमा रेखा को कहा जाता है, मैक मोहन रेखा, अर्थार्थ, निर्धारण करता, सर मैक मोहन थे यहां तक की स्थति को आप जान पा रहे हैं 1914 में सिमा का निर्धारन हुआ सिमला सम्मिलन में हुआ मैक मोहन रेखा के नाम से जाना जाता है निर्धारन करता सर मैक मोहन थे अब हम देखें कि निर्धारन करता सर मैक मोहन थे इनका पूरा नाम सर हैंरी मैक मोहन था सन हैंरी मैक मोहन था अब राज्यों की स्थति को देखें भारत और चीन के साथ कौन-कौन से राज्यों की सिमा लगती है राज्यों की स्थति में भारत के राज्य जो मैक मोहन रेखा पर सिमा वरती स्थति को रखते हैं नमर वन सबसे पहले लगदाक जो की केंदर सासित प्रदेश है यूनियन टेरिटरी की रूप में जाना जाता है दूसरा हिमाचल प्रदेश तीसरा राज्ये उत्राखंड चोथा राज्ये सिक्किम पाच्वा राज्ये अरुनांचल प्रदेश इस प्रकार से लद्दाक, हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड, सिक्किम और अरुनांचल प्रदेश की सिमाएं लगती हैं देखिए इन राज्यों की स्थति में एक केंदर सासित प्रदेश और चार राज्ये हैं इनकी मानचेतर में स्थति देखें तो सबसे पहले हम पाते हैं लद्दाक, फिर पाते हैं हिमाचल प्रदेश, फिर पाते हैं उत्राखंड, फिर पाते हैं सिक्किम और फिर पाते हैं अरुनांचल प्रदेश ये चीन के साथ सिमावर्ती राज्यों की स्थति है लद्दा, हिमाचल प्रदेश, उत्राकर्ण, सिक्किम और अरुनांचल प्रदेश यहां हम अगर लंबाई को देखें तो यहां लंबाई की द्रस्टे से 497 किलोमेटर चीन की भारत के साथ सिमा की लंबाई बनती है तो इन चार राज्यों के साथ हमारी और एक केंदर सासित प्रदेश के साथ 497 किलोमेटर की लंबाई बनती है नेक्स पॉइंट देखते हैं अपन भारत चेन विवाद भारत चेन विवाद भारत और चेन के बीच विवाद का मुख्य कारण है अक्साई चिन दूसरा विवाद का कारण है दोकलाम विवाद मुख्य रूप से देखा जाए तो साथ यो अक्साई चीन वाला छित्र है इसको हम अगर नक्से में देखे तो इस छित्र को अक्साई चीन कहा जाता है यह अक्साई चीन वाला छित्र है जो चीन ने कस्मीर वाले छित्र को दबा रखा है वो कस्मीर का भाग हुआ गरता था जो की वरत्मान में लद्दा केंदर सासित प्रदेश का अंग है केंदर सासित प्रदेश का भाग है दूसरा जो विवाद है वो ढोकला विवाद है जो की भारत बूटान और चीन के मद्दे एक ट्राइंगल पर बनने वाला एक इस्तान है जहां पर चीन ने इस चेतर में कोरिडोर के अंतरगत सड़क का निर्मान कर दिया जो काफी विवाद का विशरा अंतते इस सड़क को बंद कर दिया गया वरत्मान में इसका उप्योग नहीं किया जा रहा है अक्साई चीन चेतर डोकला विवाद और वरत्मान में एक जो विवाद चल रहा है वो विवाद है भारत घेरो नीती चीन की भारत घेरो नीती इस भारत घेरो नीती को कहा जाता है मोतियों की माला मोतियों की माला कहा जाता है इस मोतियों की माला का समन्द किस्स्ट है वो हम जलिय चेतर के साथ देखेंगे कौन-कौन से चेतर को लेकर के ये मोतियों की माला भारत को चारों और से किस परकार से घेरने का प्रियास चीन कर रहा है इससे पहले हम देखें भारत की हिंद महा सागरी चेतर में बढ़ते हुए महतों को देखते हुए चीन ने भारत को गेरने का प्रियास किया कि चारू तरफ से अगर भारत को अपने मांसिक रूप से दबाव में रखा जाए तो क्यों नहीं चारू तरफ हमारे सामरिक महतों के अड़े स्तापित कर दे जाए यानि यहां सेना के कुछ इस्ताई बेड़े यहां तैनात कर दे जाए जिससे कि भारत को हमेशा युद के प्रती सचेत रहना पड़ेगा भारत हमेशा युद के प्रत्य अपना ध्यान रखेगा और भारत का विकास पर भावित होगा ये थी मोतियों के माला जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे चलो साथ यो next देश की चर्चा करें भारत नेपाल सीमा याद रहे भारत और नेपाल की जो सीमा है उसका कोई नाम नहीं है वैसे प्राकर्तिक सीमा बनती है इसकी लंबाई सत्रा सो बावन किलोमेटर पाई जाती है तो इस गया हम एकाउन भी देखते हैं कोई अंतर नहीं है सत्रा सो बावन किलोमेटर के साथ हमारी अंतरास्टी सीमा नेपाल के साथ लगती है जिसका वास्तम में कोई नाम नहीं है बारत के साथ और नेपाल के साथ लगने वाले भारत के राज्यों की चर्चा करें तो भारत के राज्य जिनकी सीमा नेपाल के साथ लगती है पहला राज्यों के सत्य में प्रथम राज्य के सत्य आती है उत्रा खंड दूसरे राज्य के सत्य आती है उत्तर प्रदेश तीसरे राजे के सत्याती है बिहार चोथे राजे के सत्याती है पस्मी, बंगाल और पांचवा राजे सिक्किम इसके सत्याती है अब हम मांचेतर के और आगे बड़े सबसे पहले हम देखें उत्राखंड की सत्याती है फिर ये सत्याती है यूपी की ये सत्याती है बिहार की ये सत्याती है सिक्किम की और ये सत्याती है पस्मी, बंगाल की इस प्रकार से उत्राखंड, उत्रप्रदेश, बिहार, पस्मी बंगाल और सिक्किम पांच राज्यों की सीमा नेपाल के साथ लगती है वैसे तो भारत और नेपाल के वीच में सीमा को लेकर के कोई विवाद नहीं रहा, वैसे भी समाने तो विवादों से दूर रहा है, लेकिन कुस में पहले एक विवाद उबर करके आया था, भारत का नेपाल के साथ काला पानी विवाद, तो हम संक्सित सी चर्चा भारत और न पाल विवाद काला पानि विवाद यादु रहे काफी मेतों पूर्ण प्रसन है एक मात्र्व चरचित विवाद है जो वर्तमान में चर्चा का विश्व है काला पानि विवाद जिसको भारत और नेपाल ने वर्तमान में अपनी नीतियों के तहट समझोते के दवरा दूर कर लिया है देखी क्या है कालापानी विवाद काली नदी है काली नदी है और इस काली नदी पर बांध बना दिया गया और उस बांध का नाम है तनकुर बांध ये काली नदी उत्तराखंड और नेपाल की सीमा से बहती हुई भारत में प्रवेश करती है यहां बांध बना दिया गया उत्तर प्रदेश की सीमा से पहले ये नदी जब पहाडी छितर से नीचे उत्तर करके आती है तो इस पर सबसे पहले बांध बना हुआ है तनकपुर बांध इसका पानी जो नेपाल भी काम में लेता था भारत भी काम में लेता था लेकिन भारत की उत्तराखंड राज्य में अब इसका समझी पूछ लिया जाए किस राज्य में है तो उत्राखंड राज्य में टनकपुर बांध है जो की काली नदी पर है और इस बांध के बन जाने से नेपाल ने इस पर विरोध जताया अब याद रहे यह बांध है जो उत्राखंड के पीथोरागड जिले में है समाप्त कर दिया गया है अब यहां एक विशेश बात निकल करके आते हैं और वो नोट के रूप में हम देख पाते हैं क्या है भारत और चेन एक सक्तिशाली देश चेन और एक उबरती हुई महासक्ति भारत इन दोनों के बीच सक्ति संतुलन का कारिये भी करता है नेपाल इसलिए नेपाल पर चीन भी अपना सामरिक महतों को ध्यान में रखते हुए मितरता पूर्ण समंद रखना चाता है और भारत भी नेपाल के साथ अपना सामरिक महतों को देखते हुए मितरता पूर्ण समंद रखना चाता है इसलिए नेपाल के साथ में विवाद हुआ वि भारत वे चीन के मद्दे सामरिक महतु का उच्छ भाग जो दो महा सक्तियों के बीच दो महा सक्तियों के बीच सक्ति सक्ति संतुलन का कारिय करता है ऐसा है नेपाल इस इस्तति को भारत वे चीन के मद्दे नेपाल की इस इस्तति को कहा जाता है बफर इस्टेट पहरे साथ ही बहुती महतु कुण प्रसन है पोलिटिकल का भी प्रसन है बफरी स्टेट क्या है दो महा सक्तियों के बीच सक्ति संतुलन का कारिय जो छेतर करता है उसको बफरी स्टेट की संग्या दी जाती है ऐसे में भारत के लिए नेपाल और भूटान दो ऐसे ही महा सक्तियों के बीच उपर उठे हुए भूबाग है जो सामरिक महतु के लिए उप्योगी माने जाते हैं अर्थार्द बफरी स्टेट कहलाते हैं नेक्स्ट अगले देश की और बढ़ते हैं नेक्स्ट हम भारत के साथ बूटान के सत्य को देखते हैं भारत बूटान देखिए भारत और बूटान के मद्दे कोई विवाद नहीं रहा और भारत और बूटान के बीच जो सीमा हम देखते हैं वो प्राकरतिक सीमां के साथ लगती है हम भारत और भूटान के साथ लगबग 699 किलोमेटर की सीमा पाता है देखिए नेपाल बफरी स्टेट के रूप में भारत का पडोसी देश और भूटान एक बफरी स्टेट के रूप में भारत का पडोसी देश है इसलिए इनका महतो कुछ भारत के लिए ज़्यादा हो जाता है क्योंकि एक उबरती हुई महासक्ति दुनिया की एक ताकत जो हमारे उत्तर में चीन है उसको अगर नियंत्रित करना है तो नेपाल और भुटान को हमें सदा सदा भारत के फेवर में रखना होगा इसलिए भारत के साथ इन सिमाओं के उपर कोई विवाद नहीं रहे है तो भारत और भुटान के साथ सिमा का कोई विवाद नहीं रहा है प्राकर्तिक सिमाओं के साथ में पाया जाता है और हमाले इनकी सिमाओं का निरदारन करता है अब भारत के साथ जो राज्ये हैं, भारत के राज्ये जो भूटान के साथ पढ़ते हैं, कौन-कौन से राज्यों की सीमा लगते हैं? नमर एक, पस्मी बंगाल, नमर दो, सिक्किम, नमर तेन, असम, और नमर चार, अरुनांचल, प्रदेश. देखिए मानचितर के और आगे बढ़े हैं, तो ये जो इस्तती है, ये अरुनांचल प्रदेश की, और इस इस्तती के साथ हम पाते हैं, ये इस्तती आती है, असमराजय असोम की, ये इस्तती आती है, सिक्किम की, और ये इस्तती आती है, पस्मी बंगाल की. तो इन सिमाओं के साथ हमारी इस्तती चार राजयों के साथ सिमा बरती है, असम के साथ सिमा बनाता है, इधर अरुनांचल प्रदेश के साथ पुरों में सिमा बनाता है, अब यहां प्रसनिक IMPORTENT बन जाता है, जैसा कि म्यामार, चेन और बुटान, एक ऐसा राजय भारत का जो तीन देशों के साथ सिमा बनाता है, यहां इस्तती आती है अरुनांचल प्रदेश Japanese, इधर अरुनांचल प्रदेश के साथ सिमा बनाता है, इधर चीन के साथ सिमा ब इन देशों के साथ अंतरास्टे सिमाओं को इस पर से करती हैं। म्यामार और भारत के साथ लगने वाले भारत के राज्ये। भारत के कौन-कौन से राज्ये हैं जिनकी सिमाओं म्यामार देश के साथ लगती है। तो सबसे पहले तो हम देख चुके थे। अरुनांचल प्रदेश उत्तरवर्ती है। इसके बाद में हम देखें। नागालेंड फिर इसके बाद में देखें। मनीपूर और इसके बाद में देखें। मीजोरम इन चार राज्यों की सीमा करम से अरुनांचल प्रदेश नागालेंड मनीपूर वे मीजोरम के रूप में पाई जाती है। तो उत्तर में अरुनांचल प्रदेश सीमावर्ती राज्ये है। अरुनांचल प्रदेश के दक्षण में नागालेंड के दक्षण में मनीपूर और मनीपूर के दक्षण में मीजोरम राज्ये की स्थती आती है। परिसाथ योग यहां काफी महत्योपूर प्रसन है। इस स्थती में करम से इन राज्यों को उत्तर से दक्षण के और देखर के पूछा जाता है। और यही प्रसन जब हम बहुत तीक प्रदेशों में देखते हैं तो कुछ पाड़ी सरंखलाओं को भी करम से देखर के पूछा जाता है। पूरव से पस्यम पहाडियों का करम क्या है तो यहां प्रसंद इंपोर्टेंट बन जाता है उत्तर में अरुनांचल प्रदेश के दक्षन में नागालेंड नागालेंड के दक्षन में मनिपूर और मनिपूर के दक्षन में मीजोरम राज्य सिमावर्ती राज्य है सीमा, भारत, बांगलादेश, सीमा, देखिए जैसा हम देख पा रहे हैं, इधर ये जो सीमा वर्ति इस्तती है, ये बांगलादेश की स्पस्ट होती है, बांगलादेश की भारत के आंत्रिक वर्ति होने की कारण सीमा तीन तरफ से लगती है, देखिए बांगलादेश के पूरो में, बांगलादेश के उत्तर में और बांगलादेश के पस्चम में इस तलिए सीमा लगती है, यही कारण है कि भारत का सरवादिक अंतर्रास्ट्रिय सीमा वाला पडोसी देश बांगलादेश है भारत और बांगलादेश की सीमा का संदर्ब हम पाते हैं लंबाई के साथ भारत और बांगलादेश की सरवादिक जो लंबी सीमा है 4,096.70 किनोमिटर है इस सीमा रेखा का नाम है रेड किलिफ है याद रखना कोई तूटी पूर्ण नहीं है सोचें भारत और पाकिस्तान के मद्दे ही सीमा रेड किलिफ है भारत और बंगलादेश के मद्दे भी जाने जाने वाली सीमा का नाम रेड किलिफ ही है लेकिन इसके कुछ अन्य नाम भी है भारत और बांगनादेश के मद्दे इस सीमा को हम जीरो लाइन भी कहा जाता है या जीरो रेखा के नाम से या जीरो लाइन के नाम से जाना जाता है जीरो लाइन जो रेखा है इस रेखा का समन्द पाया जाता है त्रीपुरा में त्रीपुरा राज्ये के साथ लगने वाली सीमा त्रीपुरा राज्ये के साथ लगने वाली सीमा का नाम है वो जीरो रेखा है इसी बंगलादेश के साथ लगने वाली सिमा का नाम तीन बीगा गलियारा भी है और ये जो तीन बीगा गलियारा है इसका समंध वैस्ट बंगोल से लगता है यानि पस्चमी बंगाल राज्य के साथ लगने वाली इस सीमा वर्ती रेखा को अंतरास्टे सीमा को तीन बीगा गलियारे के नाम से जाना जाता है इसके बाद एक बार के लिए इसका स्क्रीन सोट ले ले फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स पोईट पर चलते हैं बारत के राज्य जो बांगला देश की सीमा पर लगते हैं सबसे पहले हम देखें पस्मी बंगल फिर देखें असम यासों थर्ड नमर पर देखें मेगाले फोर्थ नमर पर देखें त्रीपुरा और फिप्ट नमर पर देखें मिजोरम इन राज्यों की सिमाओं से गिरा हुआ है बांगला देश मानचित्तर में इसको देखें ये जो सिमा बनती है ये पस्मी बंगाल की सिमा बनती है इस पस्मी बंगाल के साथ में इसकी सिमा पस्चमी बंगाल के पूरो में और बांगलादेश के पस्चम में लगती है इसके उत्तर में सीमा असोम की लगती है यहां सीमा मेगाले की लगती है पुने असम की सीमा बनती है फिर त्रीपुरा की सीमा लगती है और फिर मिजोरम की सिमा लगती है इस प्रकार से चारों तरब से पस्मी बंगाल, असोम, मेगाले, तिरिपुरा और मिजोरम बांगला देश को घेरे हुए है आगे हम चलें भारत और बांगला देश के मद्दे यहां से राज्यों को लेकर के दो प्रसन बनते हैं वहे राज्ये जिसकी सिमा बांगला देश को दो बार इसपर्स करती है असम राज्ये है यह असोम राज्ये है जिसकी सिमा बांगला देश को दो बार इसपर्स करती है तिरिपुरा राज्ये ऐसा राज्ये है जिसको बांगला देश तीन और से घेरे हुए है अर्थार्थ बांगलादेश की तीन ओर से सिमाएं तीरपुरा के साथ लगती है नेक्स सिस्थी में चले भारत बांगलादेश विवाद भारत और बांगलादेश के बीच काफी विवाद रहे समय समय पर चर्चा में रहे भारतोर बंगलादेश के बीच पहला विवाद रहा फरक का जल विवाद गंगा नदी की जलधारा पर बना पस्मी बंगाल राज्ये में बांध है जिसका नाम है फरक का डेम या फरक का बांध इसके जल वितर्ण को लेकर के विवाद रहा क्या है ये फरक का जल विवाद गंगा नदी पर पस्मी बंगाल राज्ये में बना फरक का डेम है जिसको लेकर के जल वितर्ण को लेकर के विवाद है तो बूमी अदलाब अदली इसको लेकर के विवाद रहा बाहरत और बांगलादेश के बीच में कुछ सिमाओं इस परकार से हमें देखने को मिलती है इस परकार की सिमाओं है ऐसी सिमाओं जिगजग सिमाओं है और इन जिगजग सिमाओं को लेकर के भारत और बांगलादेश की सरकार ने मिलकर इस समस्या का निराकरन करने का प्रियास किया इसमें वे प्रदेश जो बांगलादेश की तरफ आगे आंत्रिक रूप से भारत के प्रदेश थे वे प्रदेश जो बांगलादेश के प्रदेश थे जो भारती सिमाओं के और आंत्रिक रूप से थे इनको एक सिवी लाइन के रूप में कुछ जिस्तान जो बांगलादेश के भारत के और और भारत के बांगलादेश के और इस भूमी को देकर इस विवाद को समाप्त करने का प्रियास किया गया है इसके बाद में रहा चक्मा सनार्थी विवाद काफी मैं तो कुण है बारबार एक जम में पूछा गया है चक्मा सनार्थी समस्या किन देशों के मद्दे है भारत और बांगलादेश के मद्दे है यहां भारत और बांगलादेश में जब 1971 में भारत बांगलादेश का एक सौतंतर देश के रूप में पाकिस्तान से इसको अलग सौतंतर देश के रूप में मानिता दिलाने का प्रियास कर रहा था उसमें पाकिस्तान का यहां अधिकार था और यहां की सेना ने जब यहां के नागरिकों पर अत्याचार किये तो उसमें यहां लगभग आड़ से दस लाख नागरिक एक साथ भारती सिमाँ में परवेश कर चुके थे आड़ से दस लाख नागरिक इन नागरिकों की भारती सिमा में परवेश को लेकर के भारत सरकार ने विरोध दर्ज किया और यह विवाद वर्तमान समय तक जोलनता है चकमा सरनार्थी विवाद इसका सबसे ज़्यादा जो प्रभाव रहा वो असम राज्ये में देखने को मिला और यही अपने नागरिक ताबिल जो काफी चर्चा में रहा यहां असम से ही प्रारम किया गया था यह चकमा सरनार्थियों को लेकर के था इसके संदर में बारतेस समिदान में एक समिदान संसोदन भी किया गया है उस समिदान संसोदन का समंद है सोवा समिदान संसोदन याद रखें परसन काफी महतोपुन है पोछले जाता है सोवे समिदान संसोदन का समंद है तो सोवे समिदान संसोदन का समंद नागरिकता बिल को लेकर के है और यह जो बिल है यहाँ इस समस्या को समाप्त करने के लिए जो भारतिय नागरिक है उनको भारतिय नागरिकता का प्रमान पत्र हो और जो नहीं है वो उस देश की नागरिक माने जाए या उनको उन देशों को वापस ट्रांसपर किया जाए नेक्स आगे चल करके हम देखते हैं अगले विवाद के स्तिय में विवाद नमर फोर आता है यहाँ एक दीप को ले करके दीप का नाम है न्यूमूर दीप विवाद न्यूमूर दीप विवाद बांगला देश की सिमाओं के निकट ब्रंपुतर नदी और गंगा नदी की सयुक्त रूप से लाए गए अवसाद पदार्थ के जमा कर देने से एक दीप का निर्मान हो गया और यह दीप भारत का अधिकार है और बांगला देश कहता है भारत का अधिकारन होकर के बांगला देश की जली सिमाओं के निकट होने के कारण बांगला देश का है याद रहे वरतमान में इस समस्या का निराकन 2019 में कर लिया गया है और बांगला देश ने यह नूमूर दीप है यह भारत को सोंख दिया है नूमूर दीप वरतमान में भारत को स संदर में हमारे भारत और बंगलादेश के बीच और भी समस्याई रही उन समस्याओं में नेक्स्ट रही चीन को दिये गए बंगरगा है के कारण वैचारिक द्वंद वैचारिक द्वंद की स्तती भी पैदा हुई थी बंगलादेश ने कुछ समय पहले चीन को यहां सामरिक महतों के लिए एक बंदरगा दिया उस बंदरगा के कारण भारत और बंगलादेश के बीच में मनमुटाओ पैदा हुआ लेकिन वर्तमान में इसकी लीज समाप्त हो रही है जब नियुमूर दीप विवाद समाप्त कर दिया गया है आने वाले समय में भारत और बंगलादेश के समंद निशित रूप से मदू समंद होंगे इस करम में हम देख रहे हैं भारत और बारत के पुडोसी देशों के संदर में कौन कौन से सीमाएं किस प्रकार से अवस्तित हैं किन देशों के साथ भारत का सामरिक महतो कैसा है और भारत के पुडोसी देशों के साथ भारत के कैसे समंद पाए जाते हैं इन सम अच्छे लगी होगी निश्यत्रोप से आप इसके लिए कमेंट्स करके बताएं